Hello friends, welcome to my YouTube channel D P Educare. दोस्तों आज हम लोग फिर से एक Science का टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है आ, कुछ पदार्थों के व्यापारिक और रासायनिक नाम, यानी कि उनका रासायनिक नाम क्या है और वो व्यापारिक नाम से, यानी कि जो मार्केट में नाम है वो किस नाम से जाने जाते हैं। यहाँ से भी P C S, R O R O, B O और अन्य परीक्षाओं में दो तीन प्रश्न यहाँ से जरूर पूछे जाते हैं Science में, क्योंकि Science में आप देखते हैं कि बीस, बाईस या पच्चीस प्रश्न हर परीक्षा में पूछे ही जाते हैं। ठीक है, पीसीएस में भी कभी कभी पच्चीस अट्ठाईस प्रश्न भी Science के हो जाते हैं, आर ओ आर ओ में भी यही हाल रहता है। तो इसलिए ऐसे जो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं जहां से हमेशा प्रश्न पूछा जाता है इन परीक्षाओं में, तो उन टॉपिक को हम लेकर के यहाँ पर आते हैं आपके सामने और आपको बताते हैं कि कहाँ कहाँ से किस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है। और ये सारे के सारे प्रश्न जो यहाँ पर हम लाए हैं, ये जो पूर्ववर्ती परीक्षाएं हैं, प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स हैं, उनमें ये सभी प्रश्न आपको रखे हुए मिलेंगे। सारे प्रश्न पहले से पूछे गए हैं, इसलिए उनकी रिवीजन भी हो जाएगी। साथ में अगर यहाँ से कोई प्रश्न आता है तो आपका वो गलत भी नहीं होगा। ठीक है, और R O R O, P C S और बी ओ के लिए बैच चल रहे हैं, उसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। नोट्स के लिए six three nine three three five zero seven six nine इस नंबर पर आप लोग संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर चैट करके या फिर कॉल करके भी आप बात कर सकते हैं। सुबह दस से लेकर के शाम को छः बजे तक आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। प्री कम मेंस बैच चल रहे हैं, उसे आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। सारे नोट्स आपको मिलेंगे R O R O, P C S और बी ओ के लिए। ठीक है, चलिए तो फिर शुरुआत करते हैं बिना फॉर्मेलिटी के। और टेलीग्राम चैनल आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, DP educare, जहां पर आपको दस क्वेश्चन डेली current affairs के दिए जाते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में सोल्यूशन भी होता है। नोटिफिकेशन आने के बाद आपकी टेस्ट सीरीज प्रारंभ होगी। अभी नोट्स दिए जा रहे हैं, उसको आप लोग ले लीजिए, पढ़िए, प्री मेंस तैयारी एक साथ करिए, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। ये मेरा आपके लिए स्पेशली सुझाव है। चलिए, ये है आपका व्यापारिक नाम, यानी कि मार्केट में किस नाम से उपलब्ध है अगर आप ये लेने जाएंगे, और इसका रासायनिक नाम क्या है, यानी कि केमिकल नेम इसका क्या है। तो बेसिकली केमिस्ट्री का ये वीडियो है, मतलब टॉपिक है ये। हरा कसीस, फेरिक सल्फेट इसका नाम है। ठीक है, ये पूछा जाता है हरा कसीस को किस नाम से जाना जाता है, ठीक है, या फेरिक सल्फेट का व्यापार व्यापारिक नाम क्या है, या मार्केट में किस नाम से मिलेगा। सिंदूर जो महिलाएं लगाती हैं, lead peroxide, caustic soda, sodium hydroxide, chalk जिससे कि लिखा जाता है बोर्ड पर, कैल्शियम कार्बोनेट, सुहागा, बोरेक्स, फिटकरी, potassium aluminium sulphate, caustic potash, potassium hydroxide के नाम से जाना जाता है। और देख लेते हैं, एल्कोहल, एथिल अल्कोहल के नाम से जाना जाएगा, लाइम स्टोन, कैल्शियम कार्बोनेट, मंड, स्टार्च, सिलिका, सिलिकॉन ऑक्साइड, चूना, calcium oxide, T N T, tri nitrotoluene, ठीक है, यहाँ पर ट्राई है, ध्यान रखिएगा।
Tri nitro toluene. Laughing gas nitrous oxide N two O जिसको कहते हैं, एन टू ओ क्या होती है? नाइट्रस ऑक्साइड होती है, लाफिंग गैस। इसको इसके सूंघने से क्या होता है? हंसी आ जाती है। इसके बाद आप देखेंगे सोरे का अम्ल, इसको नाइट्रिक अम्ल या नाइट्रिक एसिड कहते हैं। नौसादर ammonium chloride N H four C L इसको कहते हैं। सिरका तनु एसिटिक अम्ल यानी एसिटिक एसिड। लाल दवा potassium permanganate. Litharge lead oxide के नाम से जाना जाता है। खाने का सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट। ये भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा, इसको हल्के में नहीं लेना, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। आप पिछले वर्षों के जब प्रश्न पत्र हल करेंगे तो आपको लगेगा कि अरे जो सर ने पढ़ाया था वही तो इसमें पूछा जा रहा है, ठीक है, इसलिए बहुत ध्यान से समझ के। फॉर्मेलिन फॉर्मल्डिहाइड का तेईस परसेंट विलयन, अंगूर का सत, glucose, Chile saltpetre, sodium nitrate, nitrate यहाँ पर, ठीक है, कार्बोलिक अम्ल, फिनॉल, एल्कोहल, एथिल अल्कोहल हो चुका पीछे, नमक का अम्ल, हाइड्रोक्लोराइड, सोरा, पोटेशियम नाइट्रेट। इसके बाद बिना चूना बिना बुझा हुआ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, लाल सिंदूर कैल्शियम ऑक्साइड, मुरेटिक अम्ल, lead peroxide, slate, hydrochloric acid, silica silica, aluminium oxide, vermilion, silicon oxide, white lead, mercuric oxide के नाम से जाना जाता है। और देख लेते हैं मंड स्टार्च, विरंजक चूर्ण, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, नीला थोथा, copper sulphate, pearl ash, potassium carbonate, ठीक है। तो ये जितने भी थे हमें लग रहा है जो भी पंद्रह बीस तीस चालीस जो भी रहे होंगे, ये सारे के सारे एक भी ऐसा शब्द नहीं है जो परीक्षा में ना पूछा गया हो, ठीक है। पी डी एफ आपकी हम टेलीग्राम पर भेज देते हैं, आप लोग देख लीजिएगा। लेकिन वीडियो हमारे साथ आप लोग एक बार जरूर देख लिया करिए पूरा, इससे ये होगा कि हमारे साथ आपकी रिवीजन हो जाएगी, साथ में कुछ एडिशनल चीज़ें जो बतानी होती हैं वो आपको हम बता देते हैं, ठीक है। बाकी पी डी एफ में आप उतना ही पढ़ पाएंगे जितना लिखा हुआ है, मेरे साथ पढ़ेंगे तो कुछ एडिशनल कुछ एक्स्ट्रा भी आपको पढ़ने को मिल जाएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।